नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है आशिष आपका स्वागत करता हूँ ट्रक्सपसिज.com के इस YouTube चैनल में आज हमारे साथ एक खास गाड़ी है जिसका नाम है 11-12 LPT और यह पेशकर से टाटा मोटर्स की तरफ से और यह खास इस वज़े से भी हो जाती है क्योंकि यह सीधा BS6 इंजिन के साथ ही लॉंच हुई है इसका नाम आपने पहले नहीं सुना होगा इसके अंदर बहुत सारे फुली लोड़ेट फीचर्स है एक्साइटिंग फीचर्स है जिसके बारे में हम इस वीडियो में अच्छी तरीकी से डिसकस करेंगे यह आती है 11 टन ग्रॉस वेट कैटेगरी के साथ और इसके अंदर चार बॉड़ी लेंथ ऑप्शन्स हैं अगर आपने हमारा चैनल सब्स सब्सक्राइब कर लिजे और उससे पहले इस गाड़ी की कुछ जल्किया भी देखिए सब्सक्राइब के साथ यह आपको 6.8 से 7.3 10 का पेलोड देता है यह ट्रक हेवी ड्यूटी लेडर फ्रेम चैसिस पर बेस है जो 200 mm गहरा और साथ ही इसकी थिकने से 5 mm की इसमें चार वील बेस ऑप्शन और चार बॉडी लेंथ ऑप्शन्स 14 फीट, 17 फीट, 10 फीट और 22 फीट के साथ यह आपके कई बिस्नस एप्लिकेशन को केटर करता है जैसे की ट्रांस्पोर्टेशन आप फ्रूट्स, वेजटेबल्स, फम्सीजी, इकोमर्स, वाटर टैंकर, फूट क्रेन और लपीजी सिलेंडर्स साथ ही इसमें आप 6000 लेटर का फ्यूल बाउजर भी आइड कर सकते हैं इसमें लगे हैं 8-5-16 साइज के 6 रीडियल टायर्स और इसका ग्राउंड क्लेर्स है 203 अमेम का 120 लेटर की फ्यूल टैंक कैपिसिटी भी दी गई है इस सेग्मेंट में ये वकाबला करता है आईशर प्रो 25-95XP, अशोक लेलेंड इकोमेट 10-15, भारत बेंज इस 10-15R जैसे ट्रक से आईए बात करते हैं इसके ड्राइब लाइन की 3.3 लिटर का न्यू जनरेशन 4 सिलिंटर इंजिन दिया गया है 125 HP की पावर के साथ 390 Nm का maximum torque निकालता है यही नहीं, 1000-200 RPM के widest range में ये torque अविलेबल है जिसकी वज़े से आपको city driving condition में बार-बार gear changes नहीं करने कुडेंगे इसमें लगा है 5-speed gearbox, gear shift advisor के साथ और 310 mm का clutch जो clutch booster के साथ आता है जिससे pedal efforts driver के लिए 30-40% तक reduce हुए है semi elliptical leaf spring suspension के साथ इसका improved engine mount cabin में NVH levers को कम करता है यही नहीं driver के comfort को बढ़ाने के लिए 6-way adjustable and suspension enabled driver seat और tilt and telescopic power steering wheel का भी feature included है cabin के interior को अच्छी fit and finish के साथ कई modern features मिलते हैं जैसे की blur की सुविधा, lockable safe club box जिसमें समान सुरक्षित रहता है sharing के सामने है MID display जिसमें आपको speed, rpm, battery health, trip meter, adblue tank का level, distance to empty जैसी तमाम जानकारी मिलती है साथ ही इसके dashboard पे लगा है music system with FM and aux input और आपके digital devices को charge रखने के लिए 2 USB fast charging ports दिये गए हैं साथ ही illuminated keyhole मिलता है जो अंधेरे में सही जगा चावी लगाने में सुवधा देता है और advanced telemastik system जिससे owner अपनी पूरी fleet को एक mobile app की मदद से connect करके manage कर सकता है safety को देखते हुए इसमें दिये गए हैं full 325 mm size के air brakes और reverse parking sensors जिससे reverse gear में truck होने पर उसकी 2 मीटर की दूरी में किसी भी गाड़ी या समान के आने के बाद इसके sensors driver cabin में beep sounding signals देने लगते हैं इसका service interval 60,000 km कर दिया गया है जो पहले इस range के trucks में 40,000 km हुआ करता था साथी company आपको इस पे 3 साल या 3,000,000 km की drive line warranty भी provide करवाती है जो देता है आपको complete peace of mind आखिर में आती है इस truck की pricing जिसके अंदर दो variant इसके सबसे ज़्यादा popular हैं 17 feet और 20 feet 17 feet में आपको cabin chassis model 18,50,000 का मिलेगा और साथी high deck में जाएंगे तो ये 19,20,000 का हो जाता है 20 feet में cabin chassis का price है 18,70,000 रुपे और high deck में मिलेगा 19,50,000 रुपे तो फलाल इस वीडियो में इतना ही फिर मिलेंगे एक नई commercial vehicle की वीडियो के साथ अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो इसमें like का button जरूर दवाएए और comment करके बताईए कि in future आप कौन से commercial vehicle का वीडियो देखना चाहते हैं साथ ये आपका कोई भी सवाल हो उसका जवाब देने की भी हम पूरी कोशिश करेंगे फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ गुडबाई टेक केर